हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं बनाने वाली हूँ चावल के आटे के सिड़कू। ये मैंने पानी रख दिया है बॉईल करने के लिए सवा कप, और इसमें दो कप मैं डालूँगी चावल का आटा। गरम गरम पानी में डालना है और फिर हम इसे करछी की मदद से या फिर चम्मच की मदद से इसे घुमाएंगे। इसमें आटे आटे को गरम गरम पानी में मैंने दो कप डाला है। चावल का आटा सिर्फ दो कप लिया है और सवा कप मैंने पानी डाला है। ये मैंने गरम गरम पानी में डाल दिया है। अब हम इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे इस तरीके से गरम गरम पानी में। ये मिक्स हो गया है। इसे मैं साइड में रख दूंगी दस मिनट के लिए। तब तक हम अपना जो स्टफिंग है उसकी तैयारी करेंगे। इसे हम ढक कर रखेंगे। स्टफिंग के लिए मैंने ले रखा ये तिल और भंगजीर पीसे हुए, और साइड में ये आटा है जो मैंने तवे के ऊपर भून रखा है थोड़ा सा। और ये मैं मीठे बनाऊंगी, ये सिड़कुनी इसे शैमी बोलते हैं। ये शैमी बनेगी मीठे में और इसमें मैं गुड़ डालूंगी। ये काट के पतला पतला काटना है ताकि ये हाँ इसकी गुठलियाँ ना बने, अच्छे से मिक्स भी हो जाए। और फ्रेंड्स, ये जो हमारे गांव में है अपने जौनसार बावर में, ये संक्रांति होती है ना, जब महीना हमारा चेंज होता है, माघ से फागुन आता है, फागुन से चैत आता है, तो संक्रांति के दिन ये हर घर में बनता है और सब लोग बहुत पसंद भी करते हैं इसे खाना। कोई नमकीन बनाते हैं तो कोई मीठे बनाते हैं। नमकीन बनाने के लिए उड़द की दाल होती है या फिर मसूर या मटर होते हैं, उसकी भी बना सकते हैं। ये मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है। ये मैंने थोड़ा कद्दूकस कर रखा है नारियल सूखा हुआ दाल है, इसमें नमक डाल दिया है। अब हमारा जो आटा है वो भी सेट हो गया है, इसे हम निकाल देंगे। ये अभी भी गर्म है, इसे हमें ऐसे ही गरम गरम गूंदना है और हल्का हल्का पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, एक ही बार हम पानी नहीं डालेंगे इसमें। और पानी भी गुनगुना होना चाहिए, ठंडा पानी हम यूज़ नहीं करेंगे। इस तरीके से हम इसे गूंदेंगे। थोड़ा गूंदने के लिए कठिन होता है, दोनों हाथ से गूंदूंगी, एक हाथ से तो दर्द होगा। ये आटा हो गया है, अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। थोड़ा साइड में कटोरी में पानी लेंगे, इस तरीके से हम इसका एक गोल बनाएंगे। फिर इसे अपनी हथेली में थोड़ा सा दबाएंगे पानी लगा के। अब हम इसे बनाएंगे। अंगूठे से थोड़ा थोड़ा प्रेस करेंगे और जो अंगुलियां है इसे हम शेप देंगे ताकि जो किनारियां है वो हमारी अच्छी शेप में बने, टूटे ना। टूटने का भी डर रहता है, चावल का आटा है। इसे हम इस तरीके से बनाते रहेंगे।
ये लीजिए, बन गया है। ये ये मैं थोड़ा बड़े साइज़ में बना रही हूँ क्योंकि मैं इसमें मीठी वाली स्टफिंग डालूँगी, इसको शैमी बोलते हैं। और जब मैं नमकीन वाला बनाऊँगी तो उसका साइज़ मैं छोटा रखूँगी थोड़ा सा। थोड़ा अंगुलियों में दर्द होता है बनाने, बनाते टाइम, क्योंकि इसमें अंगुलियों का काम है। ये इस तरीके से हम अंगूठे से प्रेस करते रहेंगे आटे को। ये देखिए कितने अच्छे बने हैं। सारे हमें इसी तरीके से तैयार करने हैं। सिड़को बना के फिर हम इसमें स्टफिंग डालेंगे। ये हमारे जो सिरको है ये बन गए हैं। अब इसमें डालेंगे हम स्टफिंग। स्टफिंग हमें ज़्यादा नहीं भरनी है क्योंकि इसके फटने का भी डर रहता है, फिर स्टफिंग हमारी बाहर निकल जाएगी जब हम स्टीम करेंगे इसे। इस तरीके से इसकी किनारियाँ प्रेस करेंगे। इसमें हम डिज़ाइन भी बना सकते हैं, जैसे गुजिया होती है तो गुजियों के सांचे में तो इसे हम नहीं बना सकते। गुजियों का जो सांचा होता है वो छोटे साइज़ का होता है, इसे हमें हाथ से ही बनाना होगा। इस तरीके से हम इसमें डिज़ाइन डाल देंगे थोड़ा आगे, ताकि एक आगे से खुले भी ना, जो इसके स्टफिंग है वो बाहर भी ना निकले। और फ्रेंड्स, जो उस गुजियों के लिए स्टफिंग बनाई होती है वो वाली स्टफिंग भी आप इसमें डाल सकते हैं, उससे भी बहुत टेस्टी बनते हैं। ऐसा नहीं कि यही बनानी है तिल और भंगजीर की, आप जो भी स्टफिंग बनाना चाहे ड्राई फ्रूट से वो बना सकते हैं और इसमें डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी बनेगी। डिज़ाइन आप डालना चाहो तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहो तो नहीं डाल सकते हैं। आप भी अपने घर में बड़े आसानी से ये जौनसार बावर की डिश बना सकते हैं। चावल के आटा तो सबके घर में मिल जाता है और दुकान में भी मिल जाता है चावल का आटा। ये मैंने पानी रखा था गर्म करने के लिए, इसे हमें स्टीम करना है। ये मैंने इसके ऊपर छन्नी रख दी है। ये मोमो वाले बर्तन होते हैं उसमें हम इसे स्टीम कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं है अभी। अब मैं सारी जो शैमी मैंने बना रखी है सारी इसमें डाल दूँगी। ये दस मिनट में पक जाती है मीठे वाली जो स्टफिंग है। जो दाल वाला होता है वो उसमें पकने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। अब ये दाल वाले सिड़को मैं इसे बनाऊँगी जब तक हमारी ये मीठे वाली शैमी तैयार होती है। और इसे मैं छोटे साइज़ में बनाऊँगी क्योंकि ये डबल लेयर में बनेगी। इस तरीके से हम इसका सिरको तैयार करेंगे बना के, छोटे छोटे साइज़ में बनाएंगे।
ये लीजिए, ये दो दो कट्ठे लगेंगे। ये है, ये बन गया है। अब इसमें डालेंगे हम स्टफिंग और साथ में मैंने ले रखे नींबू के पत्ते। इसकी खुशबू इसमें बहुत अच्छी आती है, इससे ये चिपकते भी नहीं है एक दूसरे से। ये स्टफिंग मैंने दोनों साइड लगा ली है। नमकीन स्टफिंग है, नमक स्वाद अनुसार आप डाल देना इसमें। ये अब इसे इस तरीके से बंद कर देंगे। अब साथ में इसके साथ हम लगाएंगे ये नींबू के जो पत्ते लाए थे मैंने, इसे एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं। इसी तरीके से हमें अब सारे सिरको तैयार करने हैं। ये स्टफिंग लगा के ये लीजिए, ये हो गए हैं। ये चार सिरकू बने हैं। तब तक हमारे ये जो मीठी वाली शैमी है ये भी पक गई है। इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल देंगे। ये लीजिए, मैंने इसे निकाल दिया है। अब इसमें डालूंगी मैं ये सिरको स्टीम करने के लिए। दाल वाले थोड़ा इसमें पकने में टाइम लगता है, पंद्रह मिनट या फिर बीस मिनट भी लग सकते हैं। दाल को पकाना है, ये कच्ची दाल है। अब हम इसे ढक देंगे ताकि ये अच्छे से स्टीम हो जाए। ये लीजिए, और गैस हमें स्लो करनी है। ये हमारे शैमी बन गई है, मैंने निकाल दी है। इसे हम घी के साथ खाते हैं। मैं तोड़कर दिखाती हूँ आपको इसके स्टफिंग। ये लीजिए, बच्चे तो बड़े खुश हो जाते हैं, चॉकलेटी चॉकलेटी या सिड़कू बने हैं। ये है हमारे सिड़कू। इसके जो पत्ते हैं इसे हम हटा देंगे। और फिर मैं तोड़ के दिखाऊंगी आपको। जो दाल है वो अच्छे से पक रखी है। ये दे लीजिए, ये वाले भी सिड़कू बहुत अच्छे लगते हैं और घी के साथ तो बहुत टेस्टी लगते हैं नमकीन सिड़कू। आप भी अपने घर में बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मेरे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर उसे ऑल पे सेलेक्ट कर देना। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।